देखो, एक स्किल जो है, उस स्किल का नाम है Shop front. क्या? Shop front. ये बहुत जबरदस्त स्किल है, इसमें बहुत तुम बहुत पैसे कमा सकते हो। यहाँ पे 332 लोग हैं, ऑनलाइन जाओगे कोई बंदा नहीं है, 54 लोग हैं सिर्फ। कितने? 54 लोग हैं। तो लिहाजा अपने आप को और ग्रो कर लो, अकाउंट बनाओ अपना, ताकि आप लोगों का अकाउंट रैंक होना शुरू हो। समझ आ रही है ये नहीं आ रही? अब Shop front होता क्या है? Shop front होता क्या है? यहां अगर हम जाएं यूट्यूब पे लिखें Shop front design, ये Shop front design होता है।
It's never been more important to secure your site's data, show visitors their.
ये दुकान का जो फ्रंट बन रहा है, ये देख रहे हैं जी, ये सारा Shop front में आता है। बेहतरीन डिजाइन बनाया जाता है Shop front का, फिर उसके ऊपर साइन बोर्ड भी लगाया जाता है। ये देख रहे हैं, ये पहले इन्होंने लगाए, लकड़ी का काम भी होता है, चेक बोर्ड का भी होता है, उसके बाद एक्रेलिक का भी होता है, शीट का भी होता है, क्लैडिंग का भी होता है। ये सारा काम होता है। ये सारा काम करने के बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये देखिए, ये देख रहे हैं आप जी, ये ये काम हो रहा है, ये फ्रंट, यानी उसकी लुक जो ग्रेस है वो रेडीमेड तैयार की जाती है। बात समझ आ रही है? अब हम बात वापस आते हैं Shop front साइन बोर्ड। असल में जो हमारा काम शुरू होता है, ये हमारा काम है। ये बोर्ड बनते हैं, ये देख लो लेटर बने हुए, ये देख रहे हो लेटर, ये लेटर एक एक लफ्ज बनता है 3D के अंदर। तो जो होते हैं वहां पे फिक्सर होते हैं डिजाइन करने वाले, वो लगाते हैं इसके ऊपर, शीट लगाते हैं, कलर लगाते हैं, फॉन्ट लगाते हैं, फिर मशीन में वो डिजाइन होता है। क्या होता है? यहां देखे नीचे, ये वो फिर डिजाइन लोग जो होते हैं वो डिजाइन लगाते हैं बनवा के। अब ये सामने डिजाइन बनेगा, एंड पे लगेगा डिजाइन, चेक करें आप। ये गाड़ी आई हुई है साइनेज लगाने की, डिजाइन लगाने वाली गाड़ी, लगाने के बाद ऐसे डिजाइन लगेगा। ये देख रहे हैं, ये जो उन्होंने वहां पे पॉइंट लगाए हैं इसके ऊपर डिजाइन लगेगा। ये डिजाइन तैयार भी हो रहा है। वालेकुम। ये डिजाइन जो है वो रेडी भी कर रहे हैं, तैयार भी कर रहे हैं। ये देख रहे हैं। फिर इसमें लाइट भी लगती है। ये देख रहे हैं डिजाइन तैयार हुआ है। वापस आते हैं हम लोग मजीद। ऐसे डिजाइन तैयार होते हैं, ऐसे। समझ आ रही बात? बताते हैं, डायमेंशन बताएगा। ऐसे फिर आ जाए, ऐसे इस डिजाइन के अंदर मशीन है। पहले क्या होता है, डिजाइन आप कंप्यूटर में बनाओगे, क्या करोगे, डिजाइन कंप्यूटर में बनेगा, फिर मशीन के ऊपर वो प्लास्टिक के पीस निकल आएंगे बीच में से। प्लास्टिक के जब पीस निकल आएंगे, वो पीस फिर उसके बाद ऐसे पीस बनाए जाएंगे, वो पूरे का पूरा लेटर बनाया जाएगा। लेटर बनाने के बाद ऐसे पूरा उसको हीट के साथ मोड़ के जोड़ के उसके साथ बनाया जाएगा। ठीक हो गया। बनाने के बाद उसके अंदर एलईडी लगाई जाएंगी। ये देख रहे हैं, ये एलईडी होती हैं, ये इनके अंदर लगती हैं। और ये जब डिज़ाइन तैयार होगा तो ऐसे लाइट रात को ऑन होगा। ये देखिए लाइट ऑन है। अब इन्होंने सिर्फ़ ये ओ बीच में बनाया था हमारे सामने, देख रहे हैं? को बात समझ आ रही है या नहीं आ रही? अब क्लाइंट बोलेगा, भाई मेरा डिज़ाइन है दुकान का, मैंने लेटर बनवाने हैं। क्या बनवाने हैं? लेटर थ्री डी हमारे पास ये फ्लेक्स जो नहीं प्रिंट होता, बोर्ड बना होता है, बैरून मुल्क में वो खत्म हो गया, वो नहीं प्रिंट होता। वहाँ वो नहीं होते, वहाँ ये लेटर वाले लेटर वर्ड लगते हैं, लफ्ज लगते हैं, लेटर थ्री डी लेटर लगते हैं। समझ आ रही बात की कि कोई नहीं आ रही? अब क्या करना है, क्लाइंट कहता है कि मेरा एक डिज़ाइन बना दो, मैंने थ्री डी लेटर दुकान के ऊपर लगाने हैं। दुकान की जो लेटर की साइज़ है ना, वो है दो फुट और लंबा है आठ फुट या छह फुट। आप साइज़ लगाओगे, आप इंच के अंदर राइट क्लिक करके इंच करेंगे आप। लंबा आठ फुट है तो फिर छियानवे इंच हो गया और चौबीस इंच हो गया, ये आ गया, ये साइन बोर्ड आपके पास आ गया। ठीक है जी। क्लाइंट कहता है कि मेरा जो कंपनी का नाम है वो है सर्विस शूज, जैसे कि सर्विस शूज। तो यहाँ अगर हम लिखेंगे service shoes three D letter enter, ये लेटर बन रहे हैं, ये लेटर बन रहे हैं। मिसाल समझाने के लिए आप, ये लेटर सारे बनेंगे यहाँ पे, ये स्टील के बन रहे हैं, ठीक है, कुछ प्लास्टिक के बनेंगे, कुछ स्टील के अंदर, उसके अंदर लाइट लगेगी, एक्रेलिक की शीट के अंदर, वो फिर उनके अंदर लाइट्स लगा के, लाइटें एलईडी लगा के बाद में ऐसे लाइट ऑन होगी। डिजाइनर का काम है ये जो डिजाइन देख रहे हो ये तो बनाना है ना, ये डिजाइन बना के देगा तो बाद अगला प्रोसेस शुरू होगा ना। कितना मोटा रखना है, कितना छोटा रखना है, क्या साइज रखना है, वो सारा वो सारा डिजाइनर करेगा।
तो बाकी डिजाइनर के बाद उसको मॉडिफाई करने वाले, इंस्टॉल करने वाले वो और लोग हों। अब मैंने अपने इंस्टीट्यूट का बनाना है थ्री डी लेटर साइन। क्या बनाना है? थ्री डी लेटर साइन। तो मुझे क्या लिखना है? सरगोधा ट्रेनिंग। ये दो लफ्ज मैंने बनवाने हैं जी। अ, सरगोधा ट्रेनिंग, ये मैंने ले लिया बड़ा साइन यहाँ पे। अब मैंने इसका फॉन्ट भी ले लिया, जो मुझे अपने अपना फॉन्ट मुझे चाहिए वो मैंने ले लिया जी, ये वाला फॉन्ट। ओके जी, ओके जी, यहां से मैंने इसको ऊपर कर दिया, इसको एक्सपेंड कर देना है। अब क्लाइंट मुझसे पूछेगा या मैं कि भाई आपने जो एक लेटर बनाना है उसमें कितनी एलईडी लगानी है, कितनी एलईडी, कितनी रोशनी कितनी चाहिए आपको, कम चाहिए, ज्यादा चाहिए, कैसा चाहिए। आपको इतना भी पता होना चाहिए कि एक एलईडी का कितना साइज होता है, एक एलईडी का कितना साइज होता है। एलईडी साइज गूगल करोगे निकल आएगा। अगर टी है, ये एक टी का वर्ड है, ये एक टी का लफ्ज है, आप जरा गौर से देखें, इसका साइज आप नापेंगे यहां से लेकर यहां तक इसका साइज कितना है। तो यहां से साइज अगर हम इंच में आप देख लें ट्रांसफॉर्म में, हाइट है दो इंच, कितना? 1.5 इंच, डेढ़ इंच। डेढ़ इंच कितना होता है? इतना सा लेटर। तो ये छोटा लेटर हुआ, छोटा है ना लेटर, ये लेटर छोटा है, ये साइज कम से कम मैं चाहता हूं कि टी जो हो कम से कम वो एक फुट का टी हो। कितना फुट का हो? एक फुट का ये टी लफ्ज हो। अब मैंने देखना है क्या ये एक फुट का टी लफ्ज है या नहीं है, बारह इंच का ये है या नहीं है, तो ये नौ इंच का है। तो मुझे फिर कोई ऐसा फॉन्ट लगाना पड़ेगा जिससे ये और लंबा दिखे या बड़ा दिखे। या आपको हो सकता है क्लाइंट कह ले यार वर्डिंग ज्यादा है, लफ्ज बड़े नहीं होंगे, आप एक कर लो, सरगोधा जो है लफ्ज वो बड़ा कर लो, ठीक है, ऐसे वो बड़ा कर लो, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट नीचे छोटा कर लो। फिर आप जब उस एक वर्ड को नापेंगे, उसका साइज आप चेक करेंगे, एक का साइज कितना है, तो फिर आप यहां से पता लग जाएगा अब आ गया तेरह इंच, तेरह इंच अब जाके एक फिट का साइज हमारा बन रहा है लेटर का।
समझ आ रही मेरी बात की? क्योंकि आपने ये गिग बनानी है और आपको ऑर्डर आना है तो ਅੱਗੋਂ ਵਕਤ ਪੈ ਜਾਣਾ, ਅੱਗੋਂ ਯਾ ਪੈ ਜਾਣੀ। क्लाइंट आना है कि यार मेरे लफ्ज में कम से कम आपका तीन इंच का फासला होना चाहिए। ये जो लफ्ज आप देख रहे हो, ये जो लफ्ज आप देख रहे हो, इधर से इधर तक वो कह रहा है भाई मेरा तीन इंच का फासला तो दो कम से कम। तो आप यहाँ चेक करते हैं तो अभी यहाँ तीन इशारिया दो इंच का फासला है। अब बात को याद रखना कि आधे इंच की पॉइंट फाइव की एक एलईडी होती है। कितने की? ये एक एलईडी है पॉइंट फाइव की, विड्थ की पॉइंट फाइव की, ये एक एलईडी, ये एक एलईडी है यहाँ पे, ये एक एलईडी समझ लो, और दो इंच की होती है एलईडी एक, इतनी बड़ी, ठीक है। तो दो इंच की एक एलईडी आप लगा लेंगे यहाँ पे, दो इंच की, कम से कम तीन एलईडी लगनी चाहिए इसके अंदर, इतनी जगह होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? तीन एलईडी लगने की जगह होनी चाहिए। समझ आ रही है बात की? यहां तो तीन एलईडी लगने की जगह है, यहां से कैसे गुजारोगे तीन एलईडी, यहां से कैसे गुजरेंगे? समझ आ रही बात की? तो फिर आपको फिर भी रख के चेक कर लेना है कि भाई त्रै एलईडी औखियां सौखियां लगदियां नालों के नहीं लगदियां, क्योंकि ये जलेंगी तो लाइट आएगी बाहर। और यहां से अगर आपको लगे कि ये वाला मोटा है, एच छोटा है, तो एच के दोनों पॉइंट सेलेक्ट करके एच थोड़ा बड़ा कर लो भाई, ऐसे अंदर का गैप थोड़ा बढ़ा लो ताकि क्लाइंट को एलईडी लगाते हुए कोई परेशानी ना आए। यहाँ छोटा है एरिया तो भाई एरिया के दो पॉइंट जो हैं पकड़ के थोड़ा एरिया नीचे ले आओ यहाँ से, फर्क कोई नहीं पड़ना उसको, लेकिन आपकी डिजाइनिंग का फर्क उस बंदे को बड़ा पड़ना है। अगर उसे छोटे साइज में एलईडी कटवा दी, वो शीट कट गई, फिर उसको तीन की जगह वहां दो लगानी पड़ेगी, हो सकता है एक, अगर एक लगाएगा बाकी हिस्से में ज्यादा रोशनी होगी, उस हिस्से पे कम होगी, तो वो कहेगा यार बिचो सही लाइटा लगी नहीं, वो कहेगा जितनी जगह इतनी लग सकती नहीं लानी। समझ आ रही है? लेकिन आपने डिजाइन कितना करके देना है, जो डिजाइन वो इतना सा ही होना है, ये वाला डिजाइन बस इतना सा, बस इतना सा आपने काम करके दे देना है, ये वाला इस, इसको दे देना है क्लाइंट को।
क्लाइंट कहेगा 3D बना के दिखाओ, क्या पीछे लाइट दिखे मुझे, पीछे लाइट पड़े मेरे डिजाइन की, आपको ठीक है। ये देखें, फिर आप क्या करोगे, इसको साइड पे कर लेंगे, फिर इसको ये लाइट वाला आप सीन दिखाएंगे उसको कि बैकग्राउंड ब्लैक रखेंगे, रात वाला सीन दिखेगा, ऊपर जो लफ्ज हैं वो आएंगे वाइट, लफ्ज वाइट। अब वो कहेगा रोशनी अंदर किस कलर की लगानी है, पीछे कौन सा कलर पड़े, वो कहेगा ग्रीन हो। तो फिर आपने शेडो यहां से स्लाइड में ड्रॉप शेडो लगाना है और उसका कलर आपने ग्रीन करना है और ओपेसिटी आपने उसकी ज्यादा करनी है और कलर आपने नॉर्मल करना है। और यहाँ पे ज्यादा ज्यादा साइज देना है उसको, आप कम से कम दो दो इंच साइज देंगे। ये बैक पे हो गया है तो यहाँ पे हम लोग उसका साइज, तो ये भी दो इंच का, उसका ब्लर का साइज भी एक इंच कम देंगे। आप देख रहे हैं जरा थोड़ी सी, और यहाँ से ये जो साइज है बिल्कुल इसी बैक साइड पे लेके जाएंगे, एक एक इंच क्लोज करेंगे, जीरो जीरो कर देंगे। अब आ गई है पीछे से लाइट आपको दिख रही है, लेकिन कलर जो है ना वो है नहीं, प्रोमिनेंट नहीं है, कलरफुल ग्रीन होना चाहिए। नहीं लेटर, वो कहता है लेटर वाइट रखो, पीछे जो लेटर से लाइट निकले वो ग्रीन होनी चाहिए। फिर आपने उसको ऐसे दिखाना है, ठीक है। अच्छा, ये है Shop front का काम। तो Shop front का डिजाइन मैंने आपको यहाँ दिखा दिया है। ये, ये ऊपर लेटर लगे हुए आप देख रहे हैं, दुकान के ऊपर लेटर है। ये सिंपल से डिजाइन होते हैं, लेटर बस आपने क्लाइंट को लेटर ही बना के दिखाने हैं। ये देख रहे हैं आप, वो सिंपल सा लेटर दुकान पे लगेगा, दिखेगा आपका। ये देख रहे हैं सिंपल सा लगा हुआ पीछे। अब ऊपर लेटर क्या है, ब्लैक है, लाइट कौन सी निकल रही है, व्हाइट निकल रही है। अगर आप कल फ्यूचर में यहां से देखें ना, वॉल आ गई हमारी, ये देखें वॉल, ये Shop front समझ लें ये वॉल है, ठीक है जी, या फिर ये समझ लें वॉल है एक। क्लाइंट कहता है मेरा डिजाइन लगा के दिखाओ, वो टेक्स्ट फिर यहाँ लगेगा आपका ऐसे बैक साइड पे पीछे ऐसे। अब आपको लग रहा है कि वाकई वो लेटर हमारे लाइट प्रेजेंट कर रहे हैं। तो बात समझ आ रही है? अगर हम इसको साइज छोटा कर दें, क्योंकि सिस्टम इंच और फुट में साइज लगा लगाएगा तो सिस्टम हैवी हो जाएगा। आप बिल्कुल छोटा साइज लगाओ, क्योंकि इतना बड़ा साइज लगाया, आठ फुट का साइज लगाया। तो अब हम जो है अपीयरेंस के अंदर जाएंगे तो साइज हम लगा लेंगे पाँच इंच और हम लगा लेंगे जी पचास, बीस। हम लगाएंगे ना कलर, ये क्लाइंट बताएगा ना आपको। मैं आपको बताता हूँ ना, समझें कि ये टेक्स्ट हमने यहाँ लेके आया फोटोशॉप में, आपको सिर्फ समझाने के लिए। ये जो टेक्स्ट है ना जी, ये टेक्स्ट हम फोटोशॉप में ले आए हैं। हम्म, ये टेक्स्ट हम यहाँ ले आए हैं, ठीक है जी। ऐसे टेक्स्ट आपने शेडो और शेड लगा के, आउटर ग्लो लगा के आपने क्लाइंट को दिखानी है। कलर आप रेड कर लें बैक साइड पे, तो ऐसे आपने दिखाना है कलर, क्लाइंट को शेड दिखाना है आपने ऐसे, क्लाइंट को लगा हुआ आपने प्रेजेंट करके दिखाना है, तब उसको समझ आनी। नंबर दो काम, जब मॉकअप लगेगा, मॉकअप लगेगा अगर स्टील का डिजाइन है तो ऐसे आप डबल क्लिक करके उसकी जगह पे अपना आप डिजाइन रखोगे और आप उसको बंद करेंगे तो डिजाइन आपका यहाँ दिखेगा ऐसे। ये होता है 3D design, client को प्रेजेंट करके दिखाना कि ऐसे लेटर आपका बोर्ड, साइन बोर्ड दीवार पे लगेगा। लेकिन बना के आपने क्लाइंट को ऐसी फाइल ही देनी है, बस बनवाएगा वो बाहर से, आपने उसको बना के नहीं देना कि पैकिंग करके डब्बे में नहीं भेजने उसको ऐसे, बस आपने डिजाइन कर देना है उसको।
यहां तक समझ आ गई? तो ब्लेंड ऑप्शन हमने यूज किया है 3D के लिए अक्सर। क्या यूज किया है? ब्लेंड ऑप्शन। इसको मैंने एक कॉपी करके हाइड कर लिया है। तो ब्लेंड ऑप्शन जो है मैंने वो थोड़ा सा रेड यूज किया है और ऊपर वाला कलर जो है वो मैंने थोड़ा सा डार्क रेड यूज किया है और इन दोनों को सिलेक्ट करके ये ब्लेंड ऑप्शन है, इसको यहाँ क्लिक करेंगे, फिर यहाँ क्लिक करेंगे तो वो जो दोनों मिक्स हो जाएगा। इफेक्ट में जाके हम ब्लेंड के अंदर ऑप्शन चूज करेंगे और ऑप्शन हम उसको स्टेप ज़्यादा बढ़ाएंगे तो ऐसा करके वो ब्लेंड इफेक्ट बन जाएगा हमारा और जो हाइड किया है वो बाहर आ जाएगा। ऐसे शेड दिखेगा क्लाइंट को 3D। समझ आ रही है? जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनकी बात कर रहा हूँ, नए की कोई टेंशन नहीं। नहीं रिकॉर्डिंग नहीं हो ਇੱਥੇ नहीं समझना, इधर और ख्याल रखने ने तू ते रिकॉर्डिंग हो रही है। समझ आ रही है बात की? तो ये Shop front वाला जो 3D letter का ये मसला आपका आज हल हो गया है। अब दुकान के नीचे, ये दुकान का समझो बोर्ड है, बोर्ड बना हुआ है, तो दुकान के नीचे यहाँ पे एक बड़ा सा शीशा भी होता है, आपको याद हो तो दुकान के इस साइड पे भी शीशा होता है, बीच में दुकान का दरवाजा भी होता है जिससे इंटर होते हैं, ठीक है। ये जो शीशे हैं इसको कहते हैं विंडो ग्राफिक्स। क्या कहते हैं? विंडो ग्राफिक्स। अब जब हम विंडो ग्राफिक्स में जाएंगे, यहां लिखेंगे विंडो ग्राफिक्स, ये होते हैं विंडो ग्राफिक्स। ये देखिए आपके शीशे के ऊपर जो डिजाइन लगा होता है इसको विंडो ग्राफिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? ये सारे डिजाइन विंडो ग्राफिक्स के। तो डिजाइन वो सिंपल सा ही आपने बनाना है। क्या बनाना है? ऑलरेडी इलस्ट्रेटर में मैंने डिजाइन बनाना सिखा दिया आपको। किसी किस्म का भी डिजाइन आप बना सकते हो, फ्लायर भी बना सकते हो, एड्रेस ये देखें ना, उसको उसका लोगो लगाना है, तस्वीरें लगानी है, फोन नंबर, एड्रेस लिखना है। तो क्लाइंट आपको ऐसे विंडो ग्राफिक्स का साइज देगा कि ये मेरा शीशा है। क्लाइंट बोलेगा इधर से इधर तक क्लाइंट बोलेगा इधर से इधर तक शीशे का ये साइज है, इधर से इधर तक ये ये साइज है, इसमें ये डिजाइन बना दो। तो आप सिंपल सिंपल डिजाइन सीधा सीधा बना दोगे। और इधर भी बोलेगा ये वाला डिजाइन बना दो, वो सीधा सीधा सिंपल डिजाइन बना। याद रखिएगा, मैं आपको पहले बता रहा हूं, आपके अकाउंट नहीं बनेंगे उस टाइम तक हमारा कोर्स का डेट शुरू कोई नहीं हुई। जब तक आपके दस अकाउंट कंप्लीट नहीं होंगे तब तक क्या होगा, कोर्स की डेट शुरू नहीं हुई। मतलब आप कोर्स के एंड पे मुझे बोले सर फीस वापस कर दो, पैसे तो आए कोई नहीं, तो जिस दिन कोर्स आप दस अकाउंट मुझे दिखाओगे उस दिन से डेट शुरू होनी। समझ आ रही? ਭਾਵੇਂ छह महीने अकाउंट ही ना बनाओ। समझ आ रही बात की? आप फीस लेने के उस वक्त जवाज होंगे, सर छह महीने हो गए ना अकाउंट बने हैं, एक ऑर्डर नहीं आया, लिहाजा फीस वापस। जे अकाउंट छह महीने बाद बनेंगे तो भाई फिर नहीं ना समझ आ रही। किन्ने बनाए नहीं सामने लग गए दिते तो देंदा तो पिया ला क्या मसला नहीं दिल करता, पता नहीं करता। <laughs> वो कहते नहीं करता भाई। <laughs> यहां तक समझ आ रही? दरवाजे पे भी डिजाइन लग जाएगा आपका। ये ऐसे डोर सबसे ज्यादा काम है Shop front का। मैं कह रहा पांच अकाउंट ਤੁਹਾਡੇ Shop front च होने चाहिए। फ्लायर बेशक ਛੱਡ दो, Shop front पांच अकाउंट ਵਾੜ दो। और यहां से आप जरा बात देखें विंडो ग्राफिक्स, अगर आपने जल्दी पैसे कमाने हैं विंडो ग्राफिक्स सर्च करें भाई, ढाई सौ तो बंदा है टोटल। वो ऑनलाइन करेंगे अल्लाह दे बंदिया, अड़ताली बंदे ने, दूजा पेज ही नहीं हैगा, दूजा पेज ही नहीं हैगा भाई, की कर रहे हैं हुण ते बंदे बन जाओ यार। यहां देखो जरा, ये देखो, ये मेरा अकाउंट है, ये वाला अकाउंट मेरा है। अभी यहां देखो, ये वाला भी अकाउंट मेरा है। आगे चलते हैं, ये वाला भी अकाउंट मेरा है। ये बाकी सारे मेरे स्टूडेंट्स अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं, तो ਤੁਹਾਨੂੰ होश ही को नहीं है।
बेशक फ्लायर में मत बनाओ गिग्स, इसमें बनाओ। एक महीने से पहले आपके पास ऑर्डर होना चाहिए, पैसे एक महीने बाद कमाने शुरू करने चाहिए ना। ये मतलब नहीं मैं तो ना कि फ्लायर छाड़ दो छाड़ दो तो छाड़ दो वैसे। इसमें आओ, जल्दी करो। ये सब स्टूडेंट्स हैं मेरे। होप कि आपको समझ आ रही हो बात। ਇਸ ਉੱਤੇ और फिर हूं मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸਮਝਾਣਾ है कि ਤੁਸੀਂ कमा सकते हो पैसे। मैं भी कमा रहा हूं। ये देखें ना, ये Shop front के अंदर इस अकाउंट पे अभी यहां देखें, ओपन करें, दो ऑर्डर मेरे पास क्यों मिले? कौन दसो, मैं भी तो कमा रहा हूं इसी से पैसे कमा। क्या मसला है? बंदा तो उत्थे है ही कोई नहीं, और इधर तो बंदा ही नहीं है यार। वेकर ऐप में तो दो हजार लोग हैं, लेकिन यहाँ किधर हैं दो हजार लोग? दूजा पेज वाली बढ़ना है। मैं चाहता हूँ हमारे बैच के हर बच्चा अगर तीन तीन अकाउंट भी Shop front में ग्राफिक्स में डालता है तो ਸਾਡਾ ਦੂਜਾ पेज बन जाना। और उन दूसरे पेजेस की विद इन वन वीक गिग पहले पेज ਤੇ आ जानी। खैर हूं भी नहीं समझ आती तो फिर तो नहीं आती। बस ये आज की क्लास है। मकसद ਅੱਗਾ ਭਾਜੜ ही नहीं ਪਾਈ ਰੱਖਣੀ, समझ आइए। अब मैं उस बंदे को मंडे से बिठाऊंगा ਜਿਹਦੇ दो अकाउंट गिग थंबनेल ਦੇ ਨਾਲ कंप्लीट होएगा। सिंपल, दो अकाउंट गिग तुम याद करवाओगे तो आप मेरे अपने को नहीं, तुमने याद करवाना। मनीटर तू बने याद मैं भी नहीं करांदा। ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਕੰਮ आता तो यार आप ਕੀਤਾ को नहीं छोड़ो पर बुला दे उस डन हो गया। आप लोग इस बात को ना बड़ा इजी लोगे, लेकिन लोग पैसे कमा जाएंगे ਤੁਹਾਡੇ ਆਉਣ ਤੱਕ। ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਸੋਚੇਗਾ ਨਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ लड़के पैसे कमा रहे होंगे। तो ये क्लास आप लोगों की यहां तक है। अब जो नए बच्चे हैं उनकी बारी है। अकलमंद से इशारा। अब आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर सीधा ਪੱਧਰਾ ਹੋਇਆ है? अच्छा, तुम्हारा हो गया है इंस्टॉल इलस्ट्रेटर, मंडे न हो जाएगा। तेरा ओके, आप लोग मेहरबानी करके नंबर एक तो जल्दी आया करो। हाँ नहीं, क्लास छह बजे शुरू, क्लास छह बजे शुरू हुई है।
चलो।
रिकॉर्डिंग द टाइम देख लो जरा, ठीक है, गुड हो गया, जबरदस्त, नहीं ठीक हो गया, बेहतर।
सीधा पंद्रह पौना वाले बुलाया।
क्लास की रिकॉर्डिंग द टाइम ਤੁਹਾਨੂੰ पता लग जाएगा की समझ आई। पहले तो हम लोग बातें करते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो जो नए बच्चे हैं उनके लिए ये देखो जरा, पहला आखिरी टूल पढ़ चुके हैं, हैंड टूल पढ़ लिया है, आर्ट बोर्ड हमने पढ़ लिया है, अब स्लाइस टूल पढ़ लेते। ये पढ़ा है को नहीं पढ़ा? स्लाइस टूल पढ़, स्लाइस टूल पढ़ते हैं, बहुत जबरदस्त टूल है हमारा। देखो अगर हम इंटरनेट पे जाते हैं, कोई तस्वीर हम डाउनलोड करके लेके आते हैं, ये तस्वीर हमने ला डाउनलोड करके लेके आए हैं, आर्ट बोर्ड से हमने बड़ा आर्ट बोर्ड ले लिया, इसको आर्ट बोर्ड को सिलेक्ट करके डिलीट कर दिया है। अब देखें जरा गौर से, मैं चाहता हूं कि यार इस बंदे की दस तस्वीरें मैं जेपीजी में सेव कर लूं एक ही दफा। कितनी तस्वीरें? दस। अगर हम एक एक करके करेंगे तो ज्यादा टाइम लगेगा। एक एक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसे ड्रैग करके इसको एक इतने ये तस्वीर लेनी है तो सिलेक्ट करके मैं क्लिपिंग मास्क करके फिर आर्ट बोर्ड लगा के फिर हमें जेपीजी यहाँ से एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, फिर यहाँ से हमें यहाँ से हमें क्या करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। वो लंबा टाइम हो जाएगा, इतना टाइम नहीं है, तो फिर हम स्लाइस यूज करेंगे। क्या करेंगे? स्लाइस लेना है आपने, इतना डब्बा लगाना है, एक फोटो, दो फोटो, तीन फोटो, ये हाथ की चाहिए चार, घड़ी की चाहिए पांच, ये वाला चाहिए छह, शूज चाहिए सात और आठ, नौ, और जी मैं चाहता हूं जी ये बेल्ट भी आ जाए, ये इसका बेल्ट भी आ जाए और ये शापर भी आ जाए। फिर मैंने करना है सेव एज वेब, मैंने उसको सेव करना है। वो पूछेगा कौन से फॉर्मेट में, मैंने कहा यार जेपीजी कर दो, सेव कर दो, किधर कर दो, डॉक्यूमेंट्स में एक फोल्डर बना लो वन के नाम से, उसके अंदर सेव कर दो। मैंने कहा ओके जी सेव, उसने सेव कर दिया। मैं डॉक्यूमेंट्स में जाता हूँ, वन के नाम से फोल्डर, वो सारी तस्वीरें काट देती।
उसने जो तस्वीरें हमें चाहिए थी वो सारी क्या की, ये वाली सारी डिलीट कर देते हैं, ये वाली भी डल कर देते हैं। नहीं, वो बाकी हिस्सा तो वो सिलेक्ट करता है ना, तो ये सारी डल कर दें, जो जो चाहिए वो रख लें, बाकी डल कर दें। अब वो बाकी ऑटो बात समझ आ रही है? इतनी जल्दी देर में जेपीजी नहीं बना सकते हम लोग, लेकिन स्लाइस की मदद से। यहाँ देखिए जरा गौर से, कंट्रोल जेड किया मैंने, ये देखें जब मैंने ये स्लाइस लेना है तो भाई उसने ये सारा सपोर्टिव तो सिलेक्ट करेगा ना वो, नहीं वो उसके ऑप्शन यही है, उसके पास फीचर ही यही है। उसने आपके आसपास वाला एरिया बाकी भी सिलेक्ट करना है, उसने उसको बताना है इधर से उधर से ऊपर से नीचे से ये छोड़नी है, ये तस्वीर सिलेक्ट करनी। स्लाइस की समझ आ गई? कितने बच्चों को पहले स्लाइस नहीं पता था? तुम्हें तुम्हें बताओ। वो आता पता, तू तू आता पता कोई नहीं, तू आता छुट्टी भी कोई नहीं की थी, हैं? तेन पता ही? वो आता पता तू हूं पे आता नहीं पता ही सर, तू पता किवें आता मैं नहीं सर जी पता ही मैं। <laughs> चलो ठीक है, बस आज के लिए इतना सा काम है।
ਹੈ ਵਿਜ਼ਿਟਿੰਗ ਕਾਰਡ।